नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी मित्रों को स्वागत अभिनंदन करते हैं आपके अपने YouTube channel शिक्षा जगत के चैनल राष्ट्रहित में चैनल Jaiswal Coaching Center पर मैं आपके साथ विजय सर। साथियों, यह आपका पर्यावरण का 16 नंबर क्लास है और इसकी पिछली क्लासेस अगर आप लोगों को देखना है तो यहाँ पर बेल आइकन पे प्लेलिस्ट मिल जाएगा, तो आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों, आज के क्लास पर 16 नंबर की क्लास पर साइंस के महत्वपूर्ण आपके 30 क्वेश्चन यहाँ पे बताने वाले हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट फुल होने वाला है। एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट फुल होने वाला है। यहाँ से ऐसे प्रश्न लिए गए हैं दोस्तों जो काफ़ी बार रिपीटेड प्रश्न हुए हैं, बहुत बार आपके एग्जाम में लगभग 5 से लेके 10 बार प्रश्न रिपीट हुए हैं। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए गोल्डन चांसेज होने वाला है, गोल्डन वीडियो होने वाला है। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, पहला प्रश्न जो है क्वेश्चन है स्क्रीन के सामने यह आपके आ चुका है। पहला प्रश्न यह है कि जीवाणुभोजी है। जीवाणुभोजी कौन होता है भैया? पूंछयुक्त जीवाणु, नवनिर्मित जीवाणु, विषाणु को संक्रमित करने वाला जीवाणु या जीवाणु को संक्रमित करने वाला जीवाणु। तो जीवाणुभोजी कौन होता है? तो वह आपका जीवाणुओं को संक्रमित करने वाला विषाणु ही जीवाणुभोजी होता है। दोस्तों लास्ट में अपना कमेंट जरूर बताएं, 30 प्रश्नों में से कितना स्कोर आप लोग कर पा रहे हैं, कितना अटेंड कर पा रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स द्वारा जरूर आप लोग अपना अपना स्कोर कार्ड जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जब बात करेंगे, अगला प्रश्न स्क्रीन पर, निम्न में से कौन सा रोग कीट के काटने से होता है? ऐसा रोग बताइए भैया जो कीट के काटने से होता हो। हर भाई बहन, हर गृहिणी, हर शिक्षक बंधु, हर अध्यापक का स्वागत अभिनंदन करने वाले हैं। सभी आप मित्र हैं, भावी अध्यापक हैं, शिक्षक शिक्षिकाएं हैं। प्रश्न है, निम्न में से कौन सा रोग कीट के काटने से होता है? तो कीट के काटने से होने वाला रोग कौन सा है? स्कर्वी है, डेंगू है, निमोनिया है, दमा है। स्कर्वी आवे विटामिन सी के कमी से होता है, सभी लोग जानते हैं। तो कीट के काटने से होने वाला रोग अभी तक आपने कमेंट कर दिया होगा, उम्मीद करता हूं। तो आपका डेंगू जो है, डेंगू क्या है? एक कीट है। कीट के काटने से क्या होता है? डेंगू होता है। कीट क्या है यहाँ पे? मच्छर है। मच्छर क्या होगा? कीट हो जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न आइए स्क्रीन पर देख लेते हैं। अगला प्रश्न यह है, हिपोटाइटिस मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? जो हेपेटाइटिस है या हिपोटाइटिस बोल दें, दो नाम से आता है। तो हेपेटाइटिस मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है?
तो यह आपके जिगर को प्रभावित करता है। दोस्तों अब आप लोग बोलेंगे सर ये क्या जिगर उगर बात कर रहे हैं, कोई सॉन्ग है थोड़ा, ये ये प्यार मोहब्बत वाली बात नहीं है, स्टडी वाली बात है, शिक्षा वाली बात है। तो हेपेटाइटिस मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो मैं आपके लिए इंफॉर्मेशन के लिए बता देता हूं दोस्तों। जिगर को हम क्या बोलते हैं? यकृत बोलते हैं। तो इसका पर्यायवाची भी जान लीजिए, यकृत नाम से भी आ सकता है और जिगर के नाम से भी पूछा जा सकता है, इसलिए हमने यहाँ पे जिगर लिया है। जिगर यानी कि यकृत, याद रखना है। तो हेपेटाइटिस मानव शरीर के यकृत को प्रभावित करता है, यानी कि जिगर को प्रभावित करता है। अगला प्रश्न की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर कचरा पानी के, अगर कचरा पीने के पानी में मिल जाए तो कौन सी बीमारी फैलेगी? अगर जो पीने का पानी है उसमें कचरा मिल जाए, यानी कि गंदा पानी अगर पिया जाता है, गंदा प-, पानी पीने से बीमारी फैलती है। कौन सी बीमारी फैलती है? स्कर्वी, टाइफाइड, मलेरिया, एनीमिया। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? टाइफाइड फैलता है। और जो आपका निमोनिया है दोस्तों, निमोनिया किससे होता है? फेफड़ों को प्रभावित करता है आपका। सभी लोग समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, अगला प्रश्न। और जो भी चैनल पे नए आए हैं, हर बच्चों के लिए है, जो भी बच्चा नया है भैया चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा और लाइक और शेयर कर देगा। स्क्रीनशॉट लीजिए, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। स्क्रीनशॉट लीजिए, स्क्रीनशॉट लेकर गैल-, गैलरी में आपको सेव कर लेना है, हो सके तो दोस्तों को भी शेयर कर देना है। कौन सा बैक्टीरिया निमोनिया रोग का कारण है? बेसिल, ककाई, स्थली, विब्रियो। कौन सा बैक्टीरिया निमोनिया रोग का कारण है? ककाई हो जाएगा। क्या हो जाएगा राइट आंसर? ककाई हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है, वेरी वेरी अब तक का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न दोस्तों। बीसीजी का टीका किसके संरक्षण में के लिए होता है? यह लगभग 10 से 12 बार यह शिक्षक भर्ती परीक्षा में पूछा गया प्रश्न दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बीसीजी का टीका किसके संरक्षण के लिए होता है? गलफड़े, गलफड़े या गलफेड़ पूछा जा सकता है, क्षय रोग हो गया आपका, कुष्ठ रोग हो या टिटनेस हो गया। तो बीसीजी का टीका किसके संरक्षण के लिए होता है? अगर आप लोगों को पता हो तो जरूर कमेंट करें, सब्सक्राइब भी करते जाएं, लाइक और शेयर करते जाएं। बीसीजी का टीका किसके संरक्षण के लिए होता है? तो क्षय रोग के लिए होता है। किसके लिए होता है? क्षय रोग के लिए होता है। अब आप बोलेंगे सर ये क्षय रोग क्या नाम आपने लिख दिया, ये तो कभी एग्जाम में नहीं पूछा गया है। तो भैया ये बताइए, एग्जाम में आपका टीबी आता है, टीबी रोग पूछा जाता है, आप बोलेंगे सर पूछा जाता है, तो इसको हम क्या तपेदिक भी बोलते हैं। अब ये आपको तीन नाम याद रखना है, तपेदिक, टीबी और क्षय रोग, ये आपके तीनों नाम सेम है। बीसीजी का टीका किसके संरक्षण के लिए होता है? क्षय रोग के लिए, तपेदिक के लिए, टीबी के लिए, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, अगला प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है।
निम्नलिखित रोगों में से कौन सा रोग पानी के प्रदूषण द्वारा नहीं होता है? ऐसा रोग बताइए जो पानी के प्रदूषण के द्वारा नहीं होता है। सबसे बड़ा अपडेट क्वेश्चन है। आज ही Jaiswal Coaching Center को सब्सक्राइब करें। यहाँ पे शिक्षक बनना तय है साथियों, क्योंकि आपके एग्जाम के पैटर्न के अनुसार सभी प्रश्न लेकर आते हैं जो एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं। तो रोगों से कौन सा रोग, रोगों में से कौन सा रोग पानी के प्रदूषण से द्वारा नहीं होता है? हैजा की बात करें, टाइफाइड, दमा, दस्त हो गया। अब इसमें से ऐसा कौन सा रोग है जो प्रदूषण द्वारा नहीं होता है दोस्तों? बहुत ही अच्छा अपडेट क्वेश्चन है और नए पैटर्न के अनुसार प्रश्न है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? दमा। दमा जो है दोस्तों यह प्रदूषण के कारण नहीं होता। हैजा क्या होता है? पानी के कारण होता है। टाइफाइड भी होता है, दस्त, ये सभी पानी के कारण होते हैं ये तीनों। लेकिन जो दमा रोग है यह आपके प्रदूषण के द्वारा नहीं होता है, याद रखना है। बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है और प्रश्न यह है, रिंगवर्स नामक बीमारी के कारण होता है। शायद आपने फर्स्ट बार यह प्रश्न यहाँ पे स्टडी कर रहे हो, पढ़े होंगे। रिंगवर्स नामक बीमारी के कारण होती है, क्या कारण होती है? कवक, बैक्टीरिया, वायरस, मक्खियां। रिंगवर्स नामक बीमारी जो है के कारण होती है, किसके कारण होती है? तो यह आपके कवक के कारण होती है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए देख लेते हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है। बहुत अच्छा प्यारा सा प्रश्न है, अब तक का बेस्ट क्वेश्चन है दोस्तों। उस औषधि का नाम बताइए जिसे सिनकोना पेड़ से प्राप्त किया जाता है और जिसका उपयोग मलेरिया के उपचार में किया जाता है। एनसीईआरटी का बेस्ट टॉप क्लास का नंबर वन क्वेश्चन है दोस्तों, शिक्षक भर्ती परीक्षा का, Jaiswal Coaching Center का। उस औषधि का नाम बताइए जिसे सिनकोना पेड़ से प्राप्त किया जाता है और जिसका उपयोग मलेरिया के उपचार में किया जाता है। तो आपका कौन सा हो जाएगा? सभी लोग बताइए। तो कुनैन। सभी लोग जानते हैं मलेरिया नामक जो आपका उपचार है, मलेरिया नामक जो बीमारी, उसके उपचार के लिए कुनैन नामक दवा बनाई जाती है। सभी लोग आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। अगर आपने एनसीईआरटी बुक पढ़ा होगा तो बहुत अच्छा आपको मालूम भी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला प्रश्न है, अभी तक हमने नौ क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं, ये, ये टेंथ नंबर का क्वेश्चन है, दसवां प्रश्न है दोस्तों। क्लोरोफिल में क्या होता है? जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन बोल देते हैं, क्लोरो, तो यहाँ पे क्लोरोफिल जो है इसमें आखिरकार होता क्या है? सोडियम होता है, पोटेशियम होता है, मैग्नीज होता है, मैग्नीशियम होता है। तो क्लोरोफिल में क्या होता है दोस्तों, कमेंट करके जरा बताएं हमें। तो क्लोरोफिल में आपका Mg होता है, Mg यानी कि मैग्नीशियम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला प्रश्न है, प्रश्न यह है, निम्नलिखित में से हीमोफीलिया का लक्षण कौन सा है? निम्नलिखित में से हीमोफीलिया का लक्षण कौन सा है? रतौंधी, रक्त का थक्का न जमना, रिकेट, हीमोग्लोबिन की अल्पता। तो हीमोफीलिया का लक्षण यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका?
राइट आंसर क्या होगा इसका? रक्त का थक्का न जमना। यानी हीमोग्लोबिन का क्या है, अगर हीमोग्लोबिन या सॉरी हीमोफीलिया के कमी के कारण ही आपका रक्त का थक्का नहीं जमता है। यानी जब भी जहाँ जिस जगह पर चोट लग जाती है आपके बॉडी पे, शरीर पर, तो वहाँ पर क्या होता है, रक्त बहता रहता है, धीरे धीरे आप देखिए वहाँ पे थक्का जम जाता है। तो वो हीमोफीलिया के उपलब्ध के कारण ही होता है। जब वह लक्षण, जब आपका रक्त का थप्पा नहीं जमता है तो समझ लीजिए हीमोफीलिया का लक्षण है। हीमोफीलिया क्या है, एक रोग है और एक होता है हीमोग्लोबिन की कमी के कारण होता है। हीमोग्लोबिन के कमी के कारण ही आपका हीमोफीलिया का रोग होता है और यह रोग यही है कि आपका थक्का नहीं जमता है। जब भी जिस जगह पर चोट लग जाती है उस जगह पर थक्का नहीं बनता है और ब्लड आपका लगातार बहता रहता है। तो यह हीमो, हीमोफीलिया के लक्षण है, हीमोफीलिया के कारण है और इसका हीमोग्लोबिन का कमी है यहाँ पर। ठीक है, अब बात करेंगे रतौंधी होता है तो सभी लोग जानते हैं रतौंधी किसके कमी के कारण होता है, बेरी बेरी विटामिन ए की कमी के कारण होता है, रिकेट्स आपके विटामिन डी के कमी के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, अगला प्रश्न है यहाँ पर, किस वायरस के कारण चेचक होती है? चेचक होता है किस वायरस के कारण चेचक होता है? तो यहाँ पर ध्यान देखेंगे, सभी लोग जानते होंगे, हर भाई बहन, हर गृहिणी, हर शिक्षक बंधु जिसका सपना है, बच्चा बच्चा यहाँ पे जानता है किस वायरस के कारण चेचक होता है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं आप लोग। इसका कमेंट करें आंसर, आंसर भैया कमेंट करें। वेरियोला वायरस, फोर्थ नंबर आप देख रहे होंगे, तो चेचक होता है किस वायरस के कारण? वोरी वेरियोला वायरस के कारण। याद रखिएगा, स्क्रीनशॉट लेते जाइए प्रत्येक प्रश्न का और अपने दोस्तों में भी शेयर करते जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन यह है, बीसीजी का टीका निम्नलिखित में से किसके बचाव के लिए दिया जाता है? अभी आप लोगों ने बीसीजी का टीका किसके का लिए लगाया जाता है यह प्रश्न पढ़ा था, लेकिन यह उसी का पलटवार प्रश्न है। पलटवार प्रश्न यह है कि मतलब इसी का दूसरा प्रश्न यह है, थोड़ा डिफरेंट यह है, पूछने का तरीका अलग है, क्वेश्चन का बनावट बनावट अलग है। बीसीजी का टीका निम्नलिखित में से किसके बचाव के लिए दिया जाता है? तो सभी लोग अब तो अब तक का आपने इसका आंसर दे लिया होगा कि क्षय रोग। क्षय रोग क्या है? टीबी है, तपेदिक है, तपेदिक है, याद रखना है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न यह है, आयोडीन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, आयोडीन की कमी से होने वाला रोग कौन सा होता है? रिकेट्स, स्कर्वी, गंडमाला, विकास का रुकना। अब आप बोलेंगे सर घेंघा रोग होता है, बच्चा बच्चा को मालूम होगा घेंघा रोग होता है आयोडीन की कमी के कारण, लेकिन यहाँ पर घेंघा ऑप्शन ही नहीं है। अब चलिए क्या बताएंगे, इसका राइट आंसर क्या होगा? इस ऑप्शन में है ही नहीं आपका घेंघा, तो क्या होगा? घेंघा को ही हम गंडमाला कहते हैं। क्या कहते हैं? गंडमाला रोग, ये ध्यान रखना आप लोगों को, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पर्यायवाची नाम भी पूछ लिए जाते हैं, क्योंकि एक ही बीमारी के और भी कई सारे नाम होते हैं, तो ये भी ध्यान देना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। पौधे भोजन का निर्माण करने के लिए निम्नलिखित में से किससे ऊर्जा प्राप्त करते हैं?
पौधे भोजन का निर्माण करने के लिए बात कर रहा है दोस्तों, ध्यान रखना है क्वेश्चन को, प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़िए, क्योंकि यह जिंदगी का सवाल है, आपके लाइफ का सवाल है, आपके दो जो भी आपने 15 से 20 साल मेहनत किया है पढ़ाई में उसका सवाल है, वो आपका दाव पर लगा हुआ है। तो क्वेश्चन, हर प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ें, दो बार पढ़ें, फटाफट ऑप्शन देखें और क्लिक करें। पौधे भोजन का निर्माण करने के लिए निम्नलिखित में से किससे ऊर्जा प्राप्त करते हैं? अब यहाँ पर बच्चे क्या गलती करते हैं, बच्चे ये गलती करते हैं, आप लोग क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण में क्लिक करके चले आते हैं और यही आपको एक नंबर का नुकसान यहाँ पे उठाना पड़ता है। फिर आप बोलेंगे, फिर आपका जो आंसर आता है कि सर हमने तो 120 प्रश्न करके आए थे, हमारा 120 नंबर है यहाँ पर, लेकिन जब रिजल्ट खुलता है तो बोलते हैं हमारा 100 ही होता है भैया, तो हमारा सिलेक्शन क्यों नहीं हो पाता है। सिलेक्शन ना होने का यही कारण है दोस्तों, आप लोग प्रश्न सही तरीके से पढ़ते ही नहीं हैं। यह आपको Jaiswal Coaching Center पर सबको सिखाया जाएगा। पौधे भोजन का निर्माण करने के लिए निम्नलिखित में से किसके, किससे ऊर्जा प्राप्त करते हैं? सभी लोग क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण लगाकर चले आते हैं, लेकिन सरासर गलत है ये। सही क्या है? सूर्य का भैया, ये बताइए किससे ऊर्जा प्राप्त करते हैं? ऊर्जा भैया किससे मिलता है? तो हमारे सूर्य भगवान से मिलता है, सूरज से मिलता है, सूर्य से, दिनकर भास्कर दिवाकर से मिलता है। यानी पौधे भोजन का निर्माण किससे करते हैं? दिनकर भास्कर दिवाकर सूर्य से, प्रभाकर से करते हैं। ये सभी आपके पर्यायवाची हैं आपके सूर्य के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। अगला प्रश्न है, सौर ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में किस समय बदलती है? जो सौर ऊर्जा होती है वह रासायनिक ऊर्जा में किस समय बदलती है? समय की बात की गई, टाइमिंग की बात की गई है, वो टाइमिंग बताना है आपको। ज्वलन, संक्रमण, प्रकाश संश्लेषण, विलयन, कब बदलता है भैया? सौर ऊर्जा जब है रासायनिक ऊर्जा में किस समय बदलती है? बेस्ट बेस्ट यहाँ पे स्टडी हो रही दोस्तों। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, अपने फैमिली में, रिलेशन में कोई भी अगर शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहा है उसको जरूर सजेशन करें Jaiswal Coaching Center ज्वाइन करने के लिए। एक बार जरूर एक वीडियो जरूर यह शेयर करें, उसको देख बताएं, यह वीडियो आप देखें, वाकई में यहाँ पे आपके एग्जाम के पैटर्न के अनुसार प्रश्न है कि नहीं है, लाइक और कमेंट द्वारा जरूर। जब आप लाइक करते हैं हमें एक मोटिवेट मिलता है और इसी तरह वीडियो मिलते रहेंगे दोस्तों। आपका सिलेक्शन बेहतरीन यहाँ पर होगा, आपका एक अध्यापक जरूर आपकी नियुक्त अध्यापक पर पद पर होगी जरूर। तो रासायनिक सौर ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में किस समय बदलती है? राइट आंसर क्या होगा? I hope आप लोगों ने अभी तक कमेंट कर दिया होगा। तो प्रकाश संश्लेषण पर। सौर ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में किस समय बदलती है? प्रकाश संश्लेषण के समय पर बदलती है। याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट लेते जाइए। और पीडीएफ फाइल पाना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। सर्च करें Jaiswal Coaching Center, लिंक आपको वीडियो के सबसे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। व्हाट्सएप ग्रुप और आपका टेलीग्राम ग्रुप दोनों मिल जाएगा। प्रश्न की बात करेंगे, निम्नलिखित में से क्या प्रकाश संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? जो भैया प्रकाश संश्लेषण होता है उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला क्या है? क्या है भैया, क्या महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है प्रकाश संश्लेषण में? क्लोरो, क्लोरोप्लास्ट निभाता है, सेंट्रोसोम निभाता है, या आपका टोनोप्लास्ट निभाता है, या आपका नेमाटोब्लास्ट निभाता है।
तो प्रकाश प्रकाश संश्लेषण के ए, क्या प्रकाश संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? तो प्रकाश संश्लेषण में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला क्या हो जाएगा भैया? कमेंट करें अगर आपको पता हो, बच्चा बच्चा जानता होगा, क्लोरोप्लास्ट होता है। Is the right answer, first option is the right answer. क्या प्रकाश संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? तो क्लोरोप्लास्ट प्रकाश संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है स्क्रीन पर, प्रकाश संश्लेषण में कौन सा प्रकाश सबसे कम प्रभावी होता है? अब तक का बेस्ट टॉप वन का क्लास, ग्रेड वन का क्लास यहाँ पे शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए। प्रकाश संश्लेषण में कौन सा प्रकाश सबसे कम प्रभावी होता है, सबसे ज़्यादा प्रभावी होता है? ये दो प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं प्रकाश संश्लेषण से। तो प्रकाश संश्लेषण में कौन सा सबसे कम होता है? तो लाल जो होता है वो सबसे कम होता है, सबसे कम प्रभावी होता है प्रकाश संश्लेषण में लाल। लेकिन यहाँ पर जो सबसे सॉरी सबसे जो ज़्यादा है वो आप लाल पे होता है। क्या होता है? सबसे ज़्यादा जो प्रकाश संश्लेषण में सबसे ज़्यादा प्रभावी आपका लाल प्रकाश होता है, ठीक है। अगर कम की बात करें तो वह आपका कम होता है हरा प्रकाश में। क्या होता है? सबसे कम जो होता है प्रकाश संश्लेषण में हरा प्रकाश जो है सबसे कम प्रभावी होता है, वीक होता है, लेकिन आपका जो लाल प्रकाश होता है सबसे ज़्यादा प्रभावी होता है, याद रखिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला प्रश्न यह है, मैंगीफेरा इंडिया किसका वैज्ञानिक नाम है? मैंगीफेरा इंडिया किसका वैज्ञानिक नाम है? वैज्ञानिक नाम से भी एक प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों। तो मैंगीफेरा इंडिया किसका वैज्ञानिक नाम हो जाएगा? अमरूद, आम, आंवला, कटहल। तो जो भी प्रचलित नाम है उनके आपको साइंस यानी कि वैज्ञानिक नाम भी पता होना चाहिए। तो मैंगीफेरा इंडिया किसका वैज्ञानिक नाम है? हर बच्चे यहाँ पे कमेंट करेंगे, हर भाई बहन, हर गृहिणी जो भी ये वीडियो देख रहे हैं लाइक करते, लाइक करने के साथ साथ कमेंट कर दीजिए इसका आंसर क्या हो रहा है। तो भैया जो आम होता है उसे ही मैंगीफेरा इंडिया वैज्ञानिक नाम से बोला जाता है, यानी कि वैज्ञानिक नाम क्या है आपका आम का? मैंगीफेरा इंडिया, क्योंकि यहाँ पे फलों का राजा बोला जाता है भारत देश का, इसीलिए मैंगीफेरा इंडिया इसका वैज्ञानिक नाम दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अगला प्रश्न यह है कि ईस्ट एक है, जो आपका ईस्ट होता है वह एक क्या है? जीवाणु है, कवक है, शैवाल है, ब्रायोफाइट है। तो ईस्ट एक है, क्या है? कमेंट करके जरूर बताएं। तीस में से आप लोग कितना स्कोर कर पाते हैं? बच्चा बच्चा कमेंट करेगा भैया ईस्ट एक है। कमेंट नहीं करते हैं आप, अपने आप पे गलती करते हैं, अपने आप पे कहते हैं ना, एक कहावत सुनी होगी, अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारना, अपने आप अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारना, तो यही यहाँ पे होने वाला है अगर आप लोग कमेंट नहीं करते हैं। कमेंट करें भैया, बेफिक्र कमेंट करें। ईस्ट एक है, ईस्ट एक यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका? कवक हो जाएगा भैया। कवक क्या है? कवक एक ईस्ट है, याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है, एंटीबायोटिक का आविष्कार किसने किया था? अब तक का बेस्ट क्लास का प्रश्न यहाँ पर।
बेस्टम बेस्ट प्रश्न यहाँ पे होने वाले हैं दोस्तों, बेस्टम बेस्ट की बात कर रहा हूँ। एंटीबायोटिक का आविष्कार किसने किया था? अगर आप लोगों को पता हो कमेंट जरूर कर दें, जिससे हर, हर भाई बहन को पता चले, जो भी और आपके भाई बहन देख रहे हैं उनको पता चले कि भैया कौन यहाँ पे बेस्ट होने वाला है, कौन देखते हैं कौन टॉप आने वाला है, आज की वीडियो में किसका सबसे ज़्यादा स्कोर जाने वाला है, हम कमेंट बॉक्स में देखेंगे। एंटोबा-, एंटीबायोटिक का आविष्कार किसने किया था? तो एंटीबायोटिक का आविष्कार जो है कौन से महान वैज्ञानिक है भैया? तो आपके जोसेफ लिस्टर। याद रखिए, क्या याद रखना है? जोसेफ लिस्टर ने एंटीबायोटिक का आविष्कार किया था, जोसेफ लिस्टर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर, लाइकेन किन दो के बीच का संबंध बताता है? अभी तक आपने डिफरेंट टाइप के प्रश्न पढ़े होंगे, लेकिन यह आपका डिफरेंट है कि लाइकेन किन दो का, किन दो के बीच का संबंध बताता है। तो मैं कई बार आपके यह प्रश्न वीडियो में बता चुका हूँ, कई बार कई सारी क्लासेज में बता चुका हूँ आप लोगों को। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कवक और क्या हो जाएगा? सभी लोग बताएं क्या होगा। लाइकेन किन दो ब्रज, ए, के संबंध बताता है? तो सभी लोग जानते हैं शैवाल और कवक जो होता है, शैवाल और कवक जो है लाइकेन किन दो के बीच का संबंध बताता है भैया? तो शैवाल और कवक है। क्या होगा राइट आंसर यहाँ पे? सभी लोग बताएं कमेंट करके राइट आंसर क्या। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों आपका? शैवाल और कवक हो जाएगा, यानी first option is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, पौधे प्रोटीन संश्लेषण कहाँ से करते हैं? जो पौधे होते हैं वह आपके प्रोटीन संश्लेषण की बात करना है, ये चीज़ आपको नोट कर लेना है। पौधे जो है आपके प्रोटीन संश्लेषण कहाँ से करते हैं? तो कहाँ से करते हैं? शर्करा से करते हैं, याद रखना है। अब ये भैया आ गया प्रश्न, शायद आप लोगों को पता होगा, आलू क्या है? जड़ है, डंठल है, कली है, फल है। सब लोग क्या करते हैं, आलू क्या खोद कर निकाला जाता है, तो सभी लोग क्या है जड़ में क्लिक करके चले जाते हैं। लेकिन क्या है आपका आलू क्या हो जाएगा यहाँ पर? तो आलू क्या हो जाएगा सभी लोग बताएं, आलू क्या है यहाँ पर? तो आलू आपका एक डंठल है। क्या हो जाएगा यहाँ पे? आलू एक डंठल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, रेशम के कीड़े किन पर पलते हैं? जो रेशम के कीड़े हैं वह किन पर पलते हैं? तुलसी के पत्ते पर, करी के पत्ते पर, गुलाब के पत्ते पर, गलवरी के पत्ते पर, या मलवरी, सॉरी क्या है, मलवरी के पत्ते पर। तो रेशम के कीड़े किन पर पलते हैं आपके? मलबरी या मालबारी भी पूछा जा सकता है, तो मलबरी या मालबारी के पत्ते पर आपके रेशम के कीड़े पलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनस्पतियों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कहाँ होती है? तना, पत्तियां, जड़ें, फूल। सभी लोग कमेंट करें, वनस्पतियों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कहाँ होती है? वनस्पतियों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कहाँ होती है? सभी लोग कमेंट करें।
पत्तियों में होती है, सभी लोग जानते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग है, तो मलेरिया से प्रभावित होने वाला जो अंग है वह आपका कौन सा है? हृदय, फेफड़ा, गुर्दा, प्लीहा यानी तिल्ली। तो मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग क्या है आपका? प्लीहा, जिसे हम तिल्ली भी बोलते हैं, याद रखिएगा। स्क्रीनशॉट लेते जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया तथा डेंगू में निम्नांकित में से क्या उभयनिष्ठ है? उभयनिष्ठ यानी कि समानता की बात की गई है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे क्या क्या समानता है यह पूछा जा रहा है, इनमें से आपका क्या समानता है? मलेरिया तथा डेंगू में समानता क्या है? ज्वर है, मच्छर की काट, मानव प्रजाति, मच्छर प्रजाति। तो यहाँ पर समानता क्या है? दोनों एक मच्छर प्रजाति है, मलेरिया और डेंगू क्या है यहाँ पे? मच्छर प्रजाति, यहाँ पर उभयनिष्ठ नहीं है। अभी तक हमने क्या उभयनिष्ठ, लेकिन हमने ये तो ध्यान दिया ही नहीं। अब गलती क्या करते हैं, जो मैंने यहाँ पे पढ़ा वही हम लोग गलती करके एग्जाम में चले आते हैं कि हम क्या ये प्रश्न नहीं पहचान पाते, ये आपका निगेटिव प्रश्न है, यानी कि उभयनिष्ठ नहीं है। देखिए ज्वर आपका उभयनिष्ठ है, मलेरिया डेंगू दोनों में ज्वर आता है। मच्छर की काट सभी लोग जानते हैं, दोनों मच्छर में काटने से होता है मलेरिया और डेंगू। मानव प्रजाति में होता है मलेरिया और डेंगू, और मच्छर प्रजाति जो है ये आपका उभयनिष्ठ नहीं है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न यह है कि निद्रा रोग नामक बीमारी होती है, शायद आपने पहली बार सुन रहे होंगे, बहुत अच्छा प्रश्न है। निद्रा नो, जो निद्रा रोग है नामक बीमारी किससे होती है? तो जो फोर्थ ऑप्शन देखिएगा एक बार, ट्रिपैनोसोमा नामक एक कोशिकीय जीव से होती है। किसके? ट्रिपैनोसोमा नामक एक कोशिकीय जीव है जिसके कारण निद्रा रोग की बीमारी हो जाती है। और नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न यह है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग कवक जनित है? कवक जनित रोग बताना है। निम्नलिखित में से कवक जनित रोग कौन सा है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा भैया? कवक जनित रोग, यहाँ कवक जनित रोग क्या हो जाएगा? सभी लोग बताइए, कमेंट करें भैया, लास्ट क्वेश्चन है यह, कमेंट करें सभी लोग। तो जो गंजापन है यहाँ पर क्या है आपका? जो गंजापन होता है वह आपका कवक जनित रोग हो जाता है। गंजापन की बात करेंगे, एड्स किसके कारण होता है? वायरस के कारण होता है, सभी लोग जानते हैं। तो ये तीस प्रश्न रहे दोस्तों, तीस प्रश्नों में से आपने कितना सही किया हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। और चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और फटाफट जाइए प्लेलिस्ट में चेक कीजिए, सभी वीडियो आपको मिल जाएंगी, क्योंकि हमारी इच्छा राष्ट्रहित में शिक्षा। जय हिंद, वंदे मातरम। सभी दोस्तों को, सभी मित्रों को, सभी बच्चों को, सभी बच्चों के आपके माता-पिता को मेरा प्रणाम कहिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास पे। धन्यवाद साथियों।